नमस्कार आप सभी का श्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल फीजिकल एजुकेशन अड़ा के उपर जहां आपको फीजिकल एजुकेशन स्पोर्ट्स की हर परकार की अपडेट जो है हमारे दुआरा समय समय वे आपको दी जाती है और आपको पता है कि आज आठ अग एक्वरेशी के शाहद आपको अंसर बताने की सिर्फ वहीं आंसर में आपको बताऊंगा जिसको मेरे को पूरा जो है जिसकी इनफोर्मेशन होगा उसका अंसर दर्सल में आपको यहां पे पताने वाला नहीं हूँ तो वीडियो में बने रहें लाश्ट तक अपने बाक्स आप काउंट कर शक्ते हो आपका क्या जो है स्कोर रहने वाला है आप अपना जो है स्कोर भी यहाँ पे जो है काउंट कर पाएंगे और अनुमान लगा पाएंगे दरसल आपका क्या स्कोर इस एक्जाम में रहने वाला है तो एक एक क्यूस्टन को जो है पूरा यहां पे हम देखने वाले हैं पूरी एक्यूरेसी के साथ और अपने आंसर का आप मैच करना उसके बाद कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताना आप इस एक्जाम के रिगार्डिंग कितना स्कोर आप कर रहे हैं पेपर का लेवल जहां तक मैंने कुछ एक क्यूस्टन को देखा है उसके साथ से मेरे को लग रहा है बिल्कुल अवरेज पेपर था पेपर में ऐसा कुछ था ही नहीं कि इसको हम टफ करें तो अभी हम सरू कर रहे हैं और पहला क्यूस्टन आपके स्क्रीन पे है कि क्यूस्टन का आंसर मैं आपको बताता हूँ चलुँगा वीडियो फोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन हिंदिय और इंग्लिस दोनों इक क्यूस्टन आपको नज़राएंगे एक आदर क्यूस्टन अरजुन अवाड दरसल किस को मिला था वो आपको बताना है तो किस को मिला था यहाँ पर right answer आपको देना है तो यहाँ पर right answer हो जाएगा option डी भई यहां पर right answer क्या हो जाएगा उदेचंद यह पहले wrestler थे जिनको पहली बार जो है दिया गया था, आपका अर्जुन अवार, अर्जुन अवार उदेचंद को दिया गया था, 1901 में जो है दिया गया था, यह बात आपको याद रखनी है, उदेचंद वो पहले रेशलर थे, ठीक, इसके बाद हम पहुंच गए, नेक्स्ट कुर्शन पे, नेक्स्ट कुर्शन जो technique का वो किस से संबंदित है hitch kick technique जो है वो किस game से संबंदित है ये आपको बताना है तो किस संबंदित हो जाएगी ये ये हो जाएगी आपकी long jump से long jump से option c यहाँ पे बिल्कुल right हो जाएगा long jump इसके बाद इसके बाद next question है निमलखित में से सबसे धीमा stroke कौन सा है बई कौन सा है तो यहाँ पे right answer क्या हो जाएगा backstroke बई backstroke सबसे slow जो है swimming का एक जो है part होता है backstroke ठीक है चलो बताओ 3 से 6 सबता का जो prescription chakra वो क्या कहलाता है वो क्या कहलाता है meso chakra बिल्कुल right हो जाएगा क्योंकि beach का है ये meso वन वीक का होता तो micro के साथ जाते वन येर का होता तो micro के साथ हम चले जाते चलो बताओ ये भई evaluation से संबंदित question है 6 number question in continuous comprehensive evaluation the term comprehensive evaluation is referred to सतत और व्याकप मुल्लेंकन में व्यापक मुल्लेंकन सब्दावली का तातपरी आपको बताना था तो यहाँ पे right answer क्या हो जाएगा तो यहाँ जो है इस question का right answer क्या हो जाएगा option A भई sexic और शह सेक्सिक छेतर का मुल्लेंकन बिल्कुल right हो जाएगा comprehensive जो term है उसका मतलब है evaluation of scholastic और co-scolastic area भई बिल्कुल यहाँ पे देख सकते हो आप next है अभीकरमित अधीगम के साखिय अभीकरम का विकास किस के दोबारा किया गया who was developed the branching programming of instructional learning तो यहाँ पे right answer क्या हो जाएगा तो यहाँ right answer क्या हो जाएगा instructional जो instructional जो learning थी वो skinner के दोबारा देगी थी किस के दोबारा देगी थी skinner के दोबारा चलो इसके बाद इसके बाद मेरे को बता दो बुद्धी का जो समुख कारक्षिधानत है वो किस के दोबारा देगा गया group factor theory of intelligence किस के दोबारा देगी थी किस के दोबारा देगी थी group factor theory of intelligence learning किस के दोबारा देगी थी teaching aptitude या इसको आप psychology कह सकते हो भई बिलकुल आपने अगर हमारी तीन घंटे की class देखियोगी psychology के तो number of questions आपको मिल जाएंगे जैसे programming learning हो गया group factor जो बूद्धी सिधान तो उसके बारे मैं मैंने उस तीन घंटे की बाते की थी ठीक है तो एक एक बात आपको तीन घंटे की class से मिल जाएगे मैं पूरे confidence के साथ आपको बताता हो चलूँगा कि हमने UP और DSSB के practice at की तो वहां से भी number of जो बाते हैं आपकी वो cover हो रही थी भई तो यहां पे जो है question है direct question है बिल्कुल आप इसका right answer जो बता सकते हो कि कौन सा color जो है Olympic चलों में जो है नहीं होता है बिल्कुल आसान question है बिल्कुल आप जो आप दे सकते हो इसका क्या हो जाएगा भूरा option D भई बाकी होता है निला पिला काला हरा लाल यह सारे होते हैं तो भूरा नहीं होता भई इसके बाद next question है जो बैडमिंटन की श्टल कोक होती है उसमें दरसल कितनी फीदर होते कितने पंक होते हैं यह बता दो कितने होते वेरीजी क्योसन 16 होते हैं बहुत आसान बात थी यह भी तो 16 होते हैं देख सकते हो कितना easy paper बनाया गया है मेरे ख्याल से अभी तक एक भी क्योसन टफ नहीं आया भई अब next question है देखते हैं उसमें कितना जो है दिया गया है टफनेस दी गई है चलो बता दो भई very easy question angular speed क्या है और दूसरा था on set command the sprinter is in set command में sprinter कहा रहता तो पहले इसका बता दू भई stable equilibrium में रहता है set command के अंदर sprinter बहुत बार इस question को पढ़ चुके हैं बहुत बार फीदर वाला भी पढ़ चुके है सोला वाला मतलब पीछे एक उदेचंद को छोड़ दे हम पहले जो रैशलर थे जिनको द्रोन अच वो दिया का अरजन पुरुषकार बाकी number of questions हम study कर चुके है हमारी practice set की series में चलो देखते हैं कोण ही ये चाल क्या है कोण ही ये चाल दरसल क्या ही ये बताना था तो इनके options को आप study करोगे तो right answer को आप बता सकते हो तो भई दिये गए options के हिसाब से दिये गए options के हिसाब से मेरे को यहाँ पर right answer बिल्कुल लग रहा option A the rate of angular distance is called angular speed आपने कितना जो है दूरी तै की angular जो distance कितना तै किया इसके बटे में जब आप जितना समयलिया वो करोगे आप उने में करोगे तो angular speed आ जाएगी दिये गए options के हिसाब से यहीं बनता है क्योंकि रेखिये दूरी को आप नहीं मान सकते कौन यह चाल रेखिये वाए कौन यह दूरी दोनों को भी नहीं मान सकते क्योंकि आप आप अंगल में कोई चीज कवर कर रहे हैं कोई दूरी तो वहीं angular speed कहलाएगी ठीक है दिये गए options अट पटे हैं थोड़े से लेकिन फिर भी right answer option A बन रहा है भई चलो next question आपकी स्क्रीन पे तीन questions आ रहे हैं और यहाँ पे which of the following swimming stroke does not start from outside the pool कौन सा जो है swimming का stroke pull के outside से सरूरू नहीं होता है यह आपको जो है बताना है तो यहाँ आपका right answer हो जाएगा best best stroke भई ठीक है option एक जो पानी के अंदर से जो खिलाडी सुरू करते है भई चलो इसके बाद देखते है next question motivation की जो hyzen theory of motivation किसके दूरा दी गई यह आपको दरसल बताना है hyzen theory अभी प्रेना स्वास्ते सिदान्त विक्सित किया गया किसके दूरा किया गया किसके दूरा दिया गया सिदान्त हेजबर्ग के दूरा दिया गया था भई option बी यहाँ पे बिल्कुल आपका right हो जाएगा हेजबर्ग हेजबर्ग बोल सकते है इसको हर्जबर्ग बोल सकते है ये भी हमने जो बिल्कुल कवर किया था किसके अंदर हाईजीन फैक्टर हमने कवर किया था हमारी तीन गंटे की साइकलोजिक क्लास के अंदर Two-Factor Theory of motivation बीस को बोल सकते हो आप इन्हों ने दो परकार के factor बताए थे एक hygiene और एक और बताए था अगर आपने वो class देख्यों के ना बिल्कुल आप right answer दे दोगे यहां पर ठीक है चलो बताओ learning plateau due to psychophysical limitation मनो सारिक सीमाओं के कारण बनने वाले अधीगम पठारों को क्या होता है easy to destroy can't be destroyed cannot be destroyed difficult to destroy right answer आपको choose करना है तो यह question भई मैं इस question को यहीं पर छूडवा रहा हूँ आपको ठीक है इस question को हम जो है नहीं कर रहे क्योंकि यह थोड़ा सा भई typical type मतलब question है सोचने वाला question तो मैं गलत answer की बज़ाए इस question को यहां पर छूडवा रहा हूँ बोर्ड की answer की आएगी तो हम इसको देखते हैं थ्रंबोसाइट्स प्लेटलेश होते हैं यहां पर ज़्यादा सोचने की जूर्थ है नहीं बहुत बार यह चीज़ें पढ़ चुके हैं बई चलो According to whom Adjustment is the process by which a living organism maintains a balance between its need and circumstances that influence the satisfaction of their needs यह by definition आपको बतानी थी है दरसल कि इसके दोबारा दी गई तो इस question को भी हम जो है drop कर रहे हैं क्योंकि इसका answer वही मैंने Google भी सर्च किया हुआ पर सैफर कुछ करके दिखा रहा है तो इसका right answer जो है मेरे को मिला नहीं तो मैं इस question को भी आपको छुटवा रहा हूँ जो आपका ये question है 24 number क्योंकि ये भी जो है psychological question है और ये definition मेरे को ध्यान भी नहीं दरसल होगी इन में से किसी की लेकिन Google मैंने गया time तो वहाँ पे नहीं मिली मेरे को भी ये चलो next बतादो which one of the following is not a grand slam tennis championship तो grand slam tennis championship कौन सी नहीं है Swedish open जो है कोई भी grand slam नहीं हो थी बाकी तिनों grand slam के अंदर सामिल रहती हैं इतनी बात आप question मजा गई चलो ये बतादो अब next question मनोविग्यान फ्राइड मन्यूसर के बितर किसे मानता है साइकलोजिस्ट फ्राइड considered what man within man तो यहाँ पे आपको right answer बताना है ये चीज़ भी हमने साइकलोजी की क्लास में दरसल कवर की थी तो फ्राइड ने जो त्योरी दी थी थी ना उसमें तीन बातें बताई थी तीनों ये option में दे रखी है बई सूपर इगो परम एहम इड इगो सूपर इगो का मतलब इस इन्हों ने बताया था कि ये जो है ये मालों की आल आम आदमी सूपर की बाते हो जाती है बगवान आ आदमी तभी बनता है जब वो सभी चीजों के बीच बैलेंस बना के चले संतुलन बनाके चले ठीक है संतुलन बना के चले वहीं आदमी होता है तो साइकलोजिस्ट फ्राइड जो इगो को साइद आदमी मानता हुग आदमी के अंदर होना चाहिए क्योंकि सूपर इगो होगा तो भी वह आदमी से उपर उठ गया रीड है तो भी वह पसू है तो यहाँ पर राइट अंसर उप्सन सी भई देखते हैं बाकी बोर्ड क्या करता है चलो किस मसल को आप टेलर मसल का होगे भई कुछ थाई नहीं क्योशन के अंदर बहुत बारिश क्योशन को पड़ चुके हैं सब्सक्राइब थे करना करते है इसके बाद हम चलेंगे नेक्स क्योशन के ऊपर from the following an injury to ligament आपको बताना है कौन सी जो है injury ligament की injury है भी ligament की injury कौन सी है तो sprain है CDC बात है moch moch को आप जो है ligament की injury कह सकते हो अगर tendon पूछा होता तो strain हो जाती भई ठीक है चलो ये बता दो अब time taken by the body to reach maximum speed is called सरीर दवारा उच गती तक पहुँचने का समय है क्या कहलाता है भई क्या कहलाता है सरीर दवारा उच गती तक पहुचने का समय reach maximum speed is called ये कहलाएगी भी acceleration ability आप दीरे दीरे body को accelerate करें और maximum speed तक जा रहे हो क्या कहलाएगी acceleration ability चलो action research has the limitations action कियातमक सोधका सिमांकन होता है कैसे ओता research से संब्दर क्योशन है भई तो इस question को भी हम छोड़ रहे हैं भई यहीं पे action research वाले को क्योंकि ये थोड़ा सा ये भी confusing question है तो यहाँ पे मैं ढून रहा था मेरे को इसका भी right answer मिला नहीं भई बाद मिलता तो मैं बताता हूँ आपको चलो reinforcement theory बता दो किसके दवारा दीगी परबलन का सिधान्त किसके दवारा दिया गया जल्दीशे बता किसके दवारा दीगी skinner के दवारा दीगी ये बात भी हम पढ़ चुके हैं तीन गंटे की अपनी कलास में psychology की कलास में अगर आपने देखी होगी तो चलो next बताओ डेविस के नुसार friction अधिगम पर की याकास सही करम बताना है ये भी आपका psychology teaching aptitude से संभ़ने तो according to the davis the correct series of teaching learning process तो यहां right answer क्या हो जाएगा देखो देखो तो वैसे यहां पर कुछ जादा कुछ करने की जूरत है थी नहीं सबसे पहले plan करोगे आप plan करोगे फिर organizing करोगे फिर leading आच्छे यहां पर थोड़ा सा confusing है एक minute भई रुको एक minute यहां पर थोड़ा सा समझना पड़ेगा तो यहां right answer option option A आपका हो जाएगा भई प्लान करोगे organize करोगे lead करोगे control करोगे ठीक है option A ज्यादा कुछ ही यहां पर था नहीं समझने का option A यहां पर बिल्कुल 33 में बिल्कुल जो है right answer आपका हो जाएगा option A ठीक है हिंदी में भी देख सकते हो new gen करना व्यवश्था करना अगर शरण करना और निंटर्ण करना चलो next बताते हैं कि कितनी बाई दी जाएंगे अगर टीम में उनीस हो तो बताना है आपको अगर एक टूनामेंट में उनीस टीम में भागे लें तो कितनी बाई दी जाएंगी तो यहां पर कुछ जादा सोचने का था ही नहीं तेरा बाई दी जाएंगे बाई चलो next बताओ हाउ बताना क्या है बाई मैं ही बताता हूँ आपको how many focus group was were formed to prepare national curriculum framework 2005 तो यह भी आपका teaching aptitude से समद्द क्योंसन तो इसको भी थोड़ा देखना पड़ेगा बाई थोड़ा सा तो यहां right answer हो जाएगा बाई 21 जो है focus group थे जो बनाए गए थे बाई 21 चलो next पे चलते हैं फिर teaching aptitude से समद्द क्योंसन है तो physical में कोई भी खास समस्या वाली बात थी नहीं और अभी देखते हैं कि सिक्षया का अधिकार अधिनियम 2009 भारतिय स्विधान के किस अनुचेद से सम्द्द है भाई तो यहां यहां right answer हो जाएगा 21A भाई option D बिल्कुल right answer हो जाएगा चलो the chaser is related to game of chaser किसे सम्द्द है भाई chaser किसे सम्द्द है खोखो से सम्द्द है खोखो में तो chaser करते हैं very easy question बहुत बार पढ़ चुके है chaser catcher ठीक है चलो बता which bone is not a part of leg बिल्कुल direct question है भाई कौन सी अस्थी जो है हमारी leg का हिसा नहीं है बिल्कुल ही direct question ही आपे दिया गया था और यहां पे right answer क्या हो जाएगा humorous bone आपके हाथ में होती है आपको पता है very easy question भाई physical में तो कुछ दिया ही नहीं गया है चलो किसको जो है father of physical education कहा जाता है इंडिया के अंदर भाई किसको कहा जाता है अची बक क्योंकि इन्हों नहीं पहला college खोला था ना मदरास के अंदर चलो very good final event बता दो deck loan का क्या होता very easy question यार कुछ भी नहीं पंदरा सो मिटर क्या यार यहां पे कुछ दिया ही नहीं इन्होंने बहुत ज्यादा easy question paper दिया भी physical तो 70 नंबर की मेरे को लगता दी ही नहीं कुछ चलो बताओ during very strenuous exercise the major reason for the one set of fatigue बताओ आप कर रहे हो strenuous exercise तो कान क्या है था कान का lactic acid formation cdc बात है कोई सोचने का विशह है ही नहीं चलो next definition दे दी भई physical education is the phase of physical education is that phase of whole field of education that deals with big muscle activities and the related response is defined by यह definition आपको देने है किसके दोरा दीगी बता दो जल्दी से यहां पे right answer क्या हो जाएगा तो यहां right answer क्या हो जाएगा जे बी नैस बई option बी जे बी नैस की definition नहीं याद रखें बहुत बार exam में पूछी जाती है चलो बई next question था हमारा UKLT में which organ perform endocrine as well as exocrine function in human body बई यह भी हमारे practice head में आ चुगा दरसल मेरे को याद है मेरे को ध्यान यारा कौन से में था तो यहां पे right answer क्या हो जाएगा तो यहां right answer क्या हो जाएगा आपका pancreas option a pancreas वो अंग है जो endocrine के साथ साथ exocrine function भी human body में करता है pancreas very easy question चलो मेराथन दोड की total दूरी बता दो 42.955 km कितनी बार practice head में क्योशन है बार बार आया भी ठीक है N.I.S. पटियाला कब बना very easy question कब बना भई बता दो 1961 में बना था अच्छा initial stage of learning करो बहुत बार आ चुगा भई initial sport यह कहला था very easy question direct question था भई यह भी कुछ था ही नहीं चलो बताओ बारा मिनट चाल कूपर टेस्ट किस सारीक अक्समता का मुल्य अंकन करता भी विच फिजिकल फिटनेस कॉंपोनेंट इज एवलोटीड बाई ट्वल मिनट रन और कूपर वो कूपर टेस्ट क्या मापोगे अर इंडॉरेंस से मापोगे आप कुछ था ही नहीं आच्छा पक जे संब्ढाख से संब्ढब होने किस से इस की तो इस लिए चाब से संब्ढ़ हूं भाई आपका टीकूजिंग मुझा ऑप्र संसं देजुशंग है कि रखा मिन रहा है तो मैं इस कैनिपर यहीं पर डॉप आउट करवा रहा हूं भई प्ताइस नंबर क्योशन को भी ठीक इस क्योशन को भी मैं यहीं पे चूटवा रहा हूँ चलो नेक्स्ट क्योशन था फिजीकल काई हनुआन व्याम परशारक मंडल की स्थापना कब की गी 1914 में की थी कुछ सोचने का था ही नहीं अच्छा खेल कुद में आपको इंजरी होगी तो उसका सही इलाज का मेथड क्या होगा यह बताना था भी राइस थेरपी आपको पता अपनाई जाती खेल कुद में अगर चोट लगी तो राइस थेरपी अपनाई जाती तो क्या होगा RICE, option A हो जाएगा RICE, सीधी सी बात है चलो, next question भई next question है celiac disease due to deficiency of which vitamin celiac जो disease है celiac वो किस vitamin की कमी से होता है यह बताना था, 3-4 number question में तो क्या right answer हो जाएगा तो यह question थोड़ा सा confusing है क्योंकि इसमें vitamin B2L की कमी से भी होता है और vitamin D कमी की कमी से भी होता है और यह थोड़ा सा confusion भई इन दोनों में से कोई इन सा भी सकांस्वर हो सकता है ठीक है, चलो, solder gradle में हडियां होती है, बता दो कौन सी कौन सी होती है very easy question, clavicle होती है scapula होती है, बताओ कौन कौन सी होती तो यहां पर right answer क्या हो जाएगा तो मैंने आपको बता दिया clavicle and scapula very easy question कुछ था ही नहीं चलो, according to questioner which is not a type of personality कुछ था ही नहीं paper मेरी EL में भई बिल्कुल zero paper मानूगा इसको भी मैं बिल्कुल direct question दिये गए हैं उठा उठा की कुछ था ही नहीं आपने हमारी practice head series गयो गयो गये न DSSB और UPTGT PDT गी तो paper बिल्कुल zero है अभी तक तो भई देखो अभी तक 55 तक पहुँचे 3-4 questions मैंने चुटवाए हैं वो भी इसलिए के confusing थे मैं उनके बीच में पढ़ना नहीं चाथा था कल को कुछ और नजर आए तो तो offer की full form भई सोचना पड़ेगा थोड़ा सा मेरे को यहां पर देखना पड़ेगा तो यहां पर right answer क्या हो जाएगा अमेरिकन Alliance for Health Physical Education, Recreation and Dance भई option B बिल्कुल right answer हो जाएगा चलो can't किस सब्द में use क्या जाता भई किस में कबड़ी में use क्या जाता है ठीक है can't शब्द किस में use क्या जाता है कबड़ी में चलो बताओ next question में क्या है which of the following exercise in note a aerobic exercise कौन सी जो है aerobic exercise नहीं तो power lifting जो है aerobic exercise नहीं भई option B power lifting ठीक है badminton court का dimension आप से पूछा है तो क्या होगा badminton court की लंबाई और चोड़े क्रास्वेबर टेस्ट क्या मापता है क्रास्वेबर टेस्ट भई minimum muscular strength मापता है very easy question कुछ था ही नहीं जैसे इस में मेरे को लग रहा है minimum muscular strength चलो next बताओ consistency of score बताना क्या मैं ही बताऊंगा भई बार बार practice set वाली feeling आ रही है consistency of score obtained by same individual on different occasion or with different sets of equivalent item is called क्या कहलाएगा भई ये reliability reliability wish option ये तो कहलाएगी न wish option ये तो कहलाएगी जब आप अलग अलग individual का different situation में score ले और और वो same आ रहा तो reliable ही तो आवो ठीक है चलो next बाकर महदी के साब्दिक सरजनात्मक चिंतन friction में कितने सब्द साब्दिक उप्रिक्षन है भई बाकर महदी ये भई psychology का question है और एक परकार का ये जो है test होता है ये मेरे को ध्यान नहीं आ रहा तो मैं इस question को भी छुटवा रहा हूँ क्योंकि अपना main focus है physical education को cover करणा एक बार इसको भी मैं देख लेता हूँ उसका क्या होगा right answer थोड़ा सा मैं अगर ध्यान करने की कोशिश करूं तो तो यहां right answer हो जाएगा भी option d बिल्कुल चार जो है दिये गए है मेरे को ध्यान आ गया तो चार यहां पर right answer आ जाएगा four चलो next किसके अनुसार विकास प्रिवर्तनों की वहस रंकला है जिसमें जियू भूर्ण अवस्ता से प्रिपकाउता की अवस्ता तक पहुंचता है भई ये भी थोड़ा सा सोचने का question है एक मिनिट का समय लेना पड़ेगा तो इस question को भी मैं छूटवा रहा हूँ 63 number को हम चलते है next next question है 64 number देख लो सीखना आदतों ग्यान वै अभिवर्तियों का अर्जन है किसने का था भाई ये learning is the acquisition of habits, knowledge and attitude who said it first question learning is the acquisition of habits, knowledge and attitude who said it किसने का ये तो इसका right answer हो जाएगा option D क्रो एंड क्रो की definition थी इसमें भी कुस्तानी हमने जो हमारी psychology class पड़ी उसमें बिल्कुल ये चीज पड़ी थी भई इसके बाद next question एंजी बोबी जोरिज किसे संब्दी ता athletic से संब्दी ता इसमें भी कुस्तानी इसके बाद दो सता के बीच गर्षन के अधिक्ता मुले को कहा जाता है the maximum value of friction between two surfaces card ये यहां पे क्या कहलाएगा भाई ये हे यहां पे कहलाएगा right answer यहां पे क्या हो जाएगा थोड़ा सा सोचना पड़ेगा तो यहां पे थोड़ा सा सोचने का question है और इसको सोचने के बाद इसका result ये निकलता है कि समित गर्षन ये कहलाता है limiting friction चलो चलो next बताओ बताना क्या है वो फिर वहीं प्रेक्टिसेट वाली feeling आ रही है किसमापन के आरमिक किसमापन में आरमिक बिंदू जो सुनने होता in which measurement initial point is 0 तो यहां पे right answer क्या हो जाएगा in which measurement initial point is 0 तो यहां पे भी थोड़ा सा समझने का question है तो यहां पे right answer क्या हो जाएगा तो 69 के इस number question को भी मैं चुटवा रहा हूँ भाई इसका answer मैं आपको नहीं बता पाऊंगा चलो और यहां पे right answer क्या होगा भाई मानसिक दवन्दो की स्थिति में क्या गया समायोजन है adjustment during mental conflict is तो यहां पे right answer क्या हो जाएगा तो यहां पे भाई यहां पे दिएगे options की साब से right answer option A बनता हो नज़रा रहा है सव समायोजन चलो next question direct question है राजकुमारी अमरित कोर कोचिंग स्कीम कब लागू की गी 1953 में option D बारत में बास्केटबाल खेल में पहली महिला अर्जुन पुरुशकार विजेता कौन थी भी तो यहां पे right answer क्या हो जाएगा in India first woman अर्जुन अवार्ड in basketball is तो यहां पे right answer आपका हो जाएगा सुमन सर्मा option B भई ठीक है चलो next चलते हैं tendon किसको जोड़ता है भई tendon आपको पता है बहुत बार पढ़ चुके है practice set में भी bone से muscle को या muscle से bone को जोड़ता है बहुत बार पढ़ चुके है भई और ये question आगया भई in healthy human being the number of white blood carpals is तो कितने होते हैं भई यहां पे right answer क्या हो जाएगा in healthy human being the number of white blood carpals is तो यहां पे right answer जो मेरे को लग रहा है तो जो overall google आप देखोगे तो पन्तालिस सो से ग्यारा हजार के बीच दिखा रहा है भई per cubic meter अब यहां पे दियेगे options के हिसाब से तो none of these नजर आ रहा है मेरे को लेकि nearby भी कई बार ले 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 लेते हैं तो वो देखने वाले बात होगी क्या लेते हैं पांच से नो हजार आपका right answer यहां पे हो सकता है भई तो यहां पे clear cut right answer मेरे को नजर नहीं आया अब देखना दिलचस्प होगा board क्या मानता है भई चलो negative transfer of learning is known as negative transfer of learning को क्या का जाता है भई क्या कहोगे आदत हस्तक्षेप के रूप में क्या कहोगे internal load को आप कैसे judge करोगे कैसे lactic acid concentration के दवारा जात सकते हो ना ठीक है इसके बाद which one is also known as speed play first lag training बोल सकते हो speed play को भई चलो next बताओ और यह भी बाई मैं क्योशन चूटवा रहा हूँ 78 number क्योशन इस क्योशन को भी चूटवा रहा हूँ जित मिलेंगे बई चलो रा रानी जहांसी ट्रोफी is associated with which game रानी जहांसी ट्रोफी is associated with which game तो यह किस से संबंदित है बई किर्केट से संबंदित है औप्शन C राइट हो जाएगा डिस्कुलेलिया किस संबंदित है यह आपका understand to disease poor डिस्कुलेलिया मैच से संबंदित होता है यह पका है डिस्कुलेलिया तो यह understand to disease अंकों को समझने में ऐस समर्ता होना बई गणिच से संबंदित होता है ठीक है चलो next जलते है into how many stages has colesanic divide the stage of human development एक बार Fisher Christian को पढ़ना पढ़ेगा in how many stages has colesanic divide the stages of human development तो यहाँ पे right answer हो जाएगा 8th stage बई option C चलो मिटाली राज किससे संबंदित है किरकेट से संबंदित है डारेक्ट किस था ही नी चलो निमलखित में से pen holder grip किससे संबंदित है pen holder grip किससे संबंदित है बई pen holder grip समझने वाली बात है बई from the following sports pen holder grip is related to तो यहाँ आपका right answer क्या हो जाएगा option C बई table tennis से यह संबंदित अदरसल table tennis से संबंदित याद रखने की बात हमारे शामने नया question है बिलकुल चलो इसके बाद है next question according to traverse attitude means तो यहाँ right answer क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे right answer बई देखना पड़ेगा थोड़ा सा यह जो teaching attitude के questions है न यह थोड़े से समझने के जूरत है तो इसको में मैं छूटवा रहा हूं भई चलो next बताओ hip joint किसके वर्गी करत के अंदर आएगा ball and socket joint बोल सकते हो hip joint को आप very easy question 85 number question भी बिलकुल easy था भई कुस था ही ने question में चलो इसके बाद hang technique is related to with hang technique किस से समझन दी था भई hang technique is related to with which game तो यहाँ right answer क्या हो जाएगा भई long jump कहीं option में है तो hang technique long jump से समझन दी था भी long jump बड़े आसान question आएवे देयार चलो next question आप इंदी में आपको सपस ने दिख रहा हूँ इंगलिस में देख लो what are the what are the total number of test item in kraus weber strength test फिर से आप सुन लो question थोड़ा सा तो यहाँ right answer क्या हो जाएगा six भई option c six बिल्कुल right हो जाएगा देख सकते हो कितना आसान है जाएगा अगर मैं इसको करवाना चाहूँ आपको the correct series of micro teaching activity is तो यहाँ right answer क्या हो जाएगा यहाँ भई थोड़ा सा रुकना पड़ेगा part here is not teaching feedback planning सबसे पहले तो planning होगा यह पक्का है भई सबसे पहले planning होता है जहां तक मेरे को ध्यान आ रहा है लेकिन मैं इस question को छूटवा रहा हूँ भई next question हम कर रहे हैं भई next question 89 number which of the following hormone is secreted in the human body at the time of stress stress के श्रमें जो कौन सा hormone जो release करती है बोड़ी which of the following hormone is secreted in the human body at the time of stress तो यहां पे right answer भई क्या हो जाएगा थोड़ा सा रुपना पड़ेगा हमें वैसे तो अगर हमारा hormone अगर देखें मैंने जो पड़ा है cortisol होता है stress hormone लेकिन यहां पे थोड़ा सा time लेना पड़ेगा और देखना पड़ेगा यहां पे कौन सा राइट आंस्वर जो हो बन रहा है भई दिए के option के हिसाब से तो कौन सा भी भई यहां पे right answer जो है नहीं बन रहा है और वहीं option निगल के आ रहा है cortisol वो option में है नहीं तो इस question को भी मैं confusing मान के छोड़ रहा हूं आपका ठीक है चलो 110 meter hurdle में number of hurdles बता दो कितनी होती है दस होती है चलो आप दस बाद लो चलो 400 बाद लो कितना ही बाग लो hurdle में चलो which intelligence is required to understand the understand and the use of word number and formulage सब दंकोर शुत्रों को समझने के लिए कौन सी बुद्धी आवशक है भई कौन सी बुद्धी आवशक है थोड़ा सठ पड़ा कि उसन एक बाद फिर देख लो which intelligence is required to understand and use of words, number and formulage तो इस question को भी मैं छुटवा रहा हूं भई यहीं पर और next जलते हैं नोकनी का दूसरा नाम पूछा है भई नोकनी इस नोनेज तो यहां पर आपका right answer हो जाएगा जेनू, welcome भई option A बिल्कुल right हो जाएगा next है Harvard step test किसके दौ़ारा developed किया गया Harvard step test was developed by किसके दौ़ारा किया गया था भई option B हो जाएगा बिल्कुल right answer Lewis, Broha और उसके सयोगियों दौ़ारा भई option B आप देख ले न यह right हो जाएगा कबजासंदी का उदान पूछा था हिंज जोइंट का तो knee joint बिल्कुल हो जाएगा घुटने का joint और निमिलखित में से लोना किस से संबन दी तभी तो drive theory किसके दुवारा देगी थी भाई यह थोड़ा सा आपका जो है थोड़ा सा confusing question है मेरे को लगता है यह भी मैं आपको छूट दवा देता हूँ ठीक है चलो next के उपर चलते है बैटन की से में यूजगी जाती है रिलेरेस में direct question है इससे आसान question आपके exam में आ नहीं सकता चलो next वो drug बताओ जो आपके central nervous system को उतेजित करता है तो mfa time in हो जाएगा option d भाई central nervous system को जो directly उतेजित करेगा और the kunjuru committee was established in which year the kunjuru committee was established in which year तो यहां right answer क्या हो जाएगा च्या हो जाएगा राइट अंसर 1959 option b ठीक है और next जो last question है ना हमारा इस paper का वो है निमलकित में से महिला खिलाडियों में से किसने olympics बर्दा में भारत के लिए पहला पदक जीता भई करना मलेश वरी कुछ था ही नहीं तो यह थे भई आपके so questions जो UKLT मैथर paper को मैं मानता हूँ zero भई सतन नंबर की physical में 4-5 questions को मैं छोड़ दूं तो बाकी पैशक नंबर आप भी जी ले सकते हो अगर आपने हमारे practice एट भी किये होंगे यह real में surprising है कि number of questions और आप teaching aptitude के 10 questions को छोड़ दो तो 20 questions आपको हमारी 3 गंटे की class से मिल जाएंगे तो मतलब मैं मान के चला रहा हूँ 80 plus questions आपको हमारी जो पीछे की जितनी भी कोशिश हैं पिछले 15 से 20 दिन में जितने भी practice एट आए वहां से थे भई आपकी 3 गंटे की class हो चाहे कुछ भी हो doesn't matter लेकिन real में paper लग भग वहीं से था paper में बाहर कुछ भी नहीं था इसी परकार मैं DSSB में पहले दिन से कह रहा हूँ कि paper में बाहर से कुछ नहीं आया paper बिल्कुल आसान आया था और paper में real में कुछ नहीं था बाहर से बिल्कुल direct question जो है थे भई अब जो है जादा मैं समय नहीं लूँगा आपसे जो है बिल्कुल जितनी भी बाती थी मैंने आपको बता दी है और बिल्कुल easy paper था भई paper में कुछ बिल्कुल भी नहीं था लेकिन फिर भी आपको किशी question के उपर objection लगता तो जरूर आप comment करके बता दें ताकि पता चल सके कि किसका कितना score जो है बन रहा है अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही बई और चैनल पर पहली बार visit करें तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि यहां पर आपकी कोई भी update जो है physical education की कम से कम हम मिस नहीं होने देते हैं और जल्द ही यूपी की जो पांसर की है वो भी आएगी इस पेपर के तुन तो बाद जैसे पेपर खतम होता है अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही बई वीडियो का अपने लाश्ट तक देखा इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत अने बाद थैंक्यू